क्या पता इंटरनेशनल लेवल की भी तैयारी कर रहे हैं, उसका अगर सिस्टम सेट बैठ गया तो वो भी ट्रैवल करेंगे। ट्रैवल तो स्टार्ट कर दिया ना, तो अब ये बंद नहीं होने वाला, क्योंकि यही प्रगट का मोटिव है और यही मेरा मोटिव है। लोग रोज़ कहते हैं बाहर नहीं है, बाहर नहीं है। मैंने यही दिल में बनाया, मैं बाहर ही जाना है यार, और पासपोर्ट को भर देना है जाके, बस यही मेरा मेन मोटिव था। मैं इससे एक गाना मेरे लिए सोचता हूँ, यही सोचता हूँ मेरे रंजीत बावे ने वो गाना सिर्फ मेरे लिए बनाया होगा। कौन सा? किन्ने किन्ने कित्थे कित्थे केड़ी केड़ी गल कही है, कल्ली कल्ली गल दिमाग च लिस्ट बनी हैगी है, और सारी लिस्ट बनी पड़ी है मेरे दिमाग में। मैं एक बात मैं एक आपको खुल के बताता हूँ, मैं भूलता नहीं हूँ, ये मेरी सबसे बड़ी कमजोरी है, मैं कोई चीज़ भूलता नहीं हूँ। स्वागत है दोस्तों एक नए व्लॉग में। आज का व्लॉग में आपको गोवा घुमाने जा रहे हैं। अभी हम एकदम टीचन पिचन तैयार हो चुके हैं और अभी निकल पड़े हैं गोवा की सड़कों पे, जहां आपको दिखाएंगे पूरा एकदम जो यहाँ का चर्च है, फोर्ट है, सब कुछ दिखाने की कोशिश करेंगे। अभी हम जा रहे हैं बाइक रेंट करने के लिए यार। यहाँ पे आपको पता है बाइक भी मिल जाती है, स्कूटी, कार वगैरह सब कुछ रेंट पे ले सकते हो। यहाँ पे थार वगैरह भी सब कुछ मिलता है, रेंट पे मिलता है। और अभी हम जा रहे हैं रेंट के लिए, देखते हैं अभी क्या मिलता है हमें।
शैंपेन शैंपेन भी है, वो कितने की है यार?
यहाँ पे जो सेलर्स है ना, फीमेल है, देख सकते हो यार, ओल्ड मॉक, क्या बात, हर चीज़ आपको मिलेगी यार।
शैंपेन है ना जड़ी लाजी के ऊपर ऐसे कर देते हैं ना पूरा मांझा।
गोवा में आते हो तो सब कुछ मिलता है, बोला ना मस्ती पूरी है इधर।
छोटी छोटी
हमने दोस्तों यहाँ पे एक्टिवा जो रेंट पे कर लिया, ये एक्टिवा नहीं है, यामा की है, यामा कंपनी की है, और एक्टिवा लेके आ रहा सॉरी, तो अच्छी बात है यार।
एक्टिवा लेकर आ रहा है।
यहाँ से हमने बाइक रेंट की है, बहुत सारी बाइक लगी है यहाँ पे, रेंट में मिल जाती है। और बाइक रेंटिंग का प्राइस पता कितना, थ्री फिफ्टी। थ्री फिफ्टी में आप एक दिन यहाँ पे रेंट कर सकते हो। अभी बाइक आएगी फिर हम उसको पूरा चेकआउट करेंगे, क्योंकि कहीं भी आप कोई भी चीज़ रेंट करो ना तो उसका पूरा आपको चेकआउट जरूरी करना चाहिए। नहीं करते हो तो आप उसको चेक जब आप सबमिट करवाओगे ना, वापस जमा करवाओगे, तब आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो इसलिए आपको उसका सारा वीडियो शूट कर लेना चाहिए। हम भी आएंगे तो यहाँ पे पूरा वीडियो शूट करेंगे पूरा व्हीकल का, फिर उसको एक्सेप्ट करेंगे। दोस्तों ये है एक्टिवा जो हमने रेंट की है, नंबर चेक कर सकते हैं आप इसका, ये नंबर है, इन्होंने अपना नंबर भी दिया है यहाँ पे, और देख सकते हो ये बहुत बढ़िया स्कूटी है। ठीक है, देखते हैं इसका थ्री फिफ्टी चार्ज किया है। बुलेट लेना चाहते हो तो एट एट हंड्रेड है, अगर अवेंजर्स बाइक लेना चाहते हो तो फाइव हंड्रेड है।
ये गवर्नमेंट अप्रूव्ड है और आप यहाँ से बाइक
ये भाई साहब ने दिया है, बहुत धन्यवाद भाई साहब आपका। ठीक है, तो अगर कहाँ गोवा में आओ इन फ्यूचर तो देख लो यहाँ पे, वहाँ पे मिलेगा वो।
बागा बीच के मेन रोड पर है।
हाँ इधर वो गवर्नमेंट अप्रूव्ड है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, मिलेगा एकदम परफेक्ट चीज़ मिलेगा।
श्री शांत।
दोस्तों राइडर अभी तैयार है और फीलिंग चिल होने वाली है। की फील हो रहा है प्रकट?
हम्म अच्छा है।
की फील हो रहा है?
और यार जब हम लद्दाख गए थे ना तो बाइक पर गया था, लाइक बुलेट पर, वही फीलिंग है बहुत टाइम बाद।
चिल है। हाँ तो अभी चढ़ते हैं भाई।
चल भाई यहाँ पे से तेल भरवाएंगे एक बोतल का, क्योंकि ज़्यादा तेल है नहीं इसमें, और फिर पंप पे जाएंगे। अभी आपको पूरा गोवा घुमाने वाले हैं, हमने रेंट पे काम कर दिया। पेट्रोल मिल गया, एक सौ दस रुपये का रेट का मिला है।
वो नहीं मिलेगा कुप्पी,
और पीछे हमारा एक वो हो गया, झगड़ा हो गया था।
वो फड़े यार कुप्पी बड़ी।
क्यों हो गया था? क्योंकि वो कह रहा है वीडियो क्यों बना रहा है, तो अरे भाई हम तो व्लॉगर हैं, हमको इसलिए बना रहे हैं,
क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहे हैं?
वीडियो बना रहे हैं।
ये मोबाइल क्यों चालू किया हो?
फिर क्या हो गया?
वो को क्या करने का दिखाता हूँ तुमको?
अरे व्लॉग बना।
निकालो।
तो मिल गया पेट्रोल। अभी हम जाएंगे यहाँ से पेट्रोल भरा के आगे पेट्रोल पंप पे जाएंगे और फिर घूमते हैं गोवा। थोड़ा बहुत किसी मत्था लगता है, ये बात नहीं है, पर कोई बात नहीं, आपको टेंशन नहीं लेनी है, घूमना है तो मज़ा लेना है,
सवाल ले रख पड़ा
जस्ट चिल। दोस्तों अब हम जा रहे हैं फोर्ट पे, जो गोवा का फोर्ट है वहाँ पे जा रहे हैं। प्रगट ड्राइव कर रहा है, एकदम अच्छा ड्राइवर है, क्योंकि इसने मोटो व्लॉगिंग की हुई है, आपको पता ही है लेह लद्दाख में जो बाइक चला लेते हैं, यहाँ पे तो कुछ नहीं है, मज़ा आ रहा है पूरा। दोस्तों हमने ले लिया दो पैकेट दूध के अमूल के, भाई नाइन्टी हो गया, भाई साहब की दुकान पे मिला है, मज़ा आ गया। फाइनली अमूल का मिला है, आज तो अमूल का मज़ा ले रहे हैं भाई गोवा में। और बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब। और चॉकलेट, दूध और चॉकलेट का कॉम्बिनेशन जिसको नहीं पता ना, समझ लो कुछ नहीं पता उसको। अगर आप ये टेस्ट नहीं किया ना कभी तो करके देखना, मज़ा आ जाएगा। तो हम तो, हमारा तो ये फेवरेट है, यहाँ पे पूरा टूर पे फेवरेट रहा है। कल को फॉरेन में ट्रैवल करेंगे तो पता नहीं वहाँ पे मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
Alex Michael general store,
हाँ ये आपको बता दें, हाँ ये देखो
Alex Michael general store.
Alex Michael general store पे ही आपको अमूल का दूध मिलेगा, बाकी नहीं मिलेगा I think कहीं पे ना। बोल रहे हैं अभी यहाँ पे लोग तो ज़्यादा वाइन पीते हैं, दारू पीते हैं, आप पहली बार आए हो तो दूध पीते हो। हमने बोला हम तो बच्चे हैं भाई, दारू तो हमें सूट नहीं करती, पीते नहीं हैं, तो दूध पीते हैं। दूध पीने से सेहत बनती है, आपको पता ही है, सेहत का ज़्यादा ध्यान रखते हैं। बाकी एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पे इनके पास जो बाइक है ना, यो ये रेंट पे है, जो सेम हमने बुक किया ना, ये यहाँ पे ढाई सौ रुपये में दे रहे हैं।
ਆਪਾਂ ਨੇ ब्रांड बोला
पर इसका थोड़ा सा फ़र्क बताऊँ क्या है, ये आउट ऑफ बागा बीच है। पहुँच तो गए हैं फोर्ट पे, पर fort due to Covid I think बंद हो गया। और यहाँ पे अब क्या दिखाएं आपको, वैसे आपको बता सकता हूँ इस फोर्ट के अंदर पता है क्या है, मतलब बहुत सारी फिल्में इसमें शूट हो रखी है, ठीक है। और प्रगट ने इस पर रिसर्च भी की थी, इसके अंदर एक ब्रिज है, उस पर सबसे ज़्यादा गाने शूट हुए हैं बॉलीवुड मूवीज़ के। तो फोर्ट तो पूरा तगड़ा है, इसका टाइमिंग देख सकते हो आप। हम तो एकदम राइट टाइम आए हैं, I think अभी ग्यारह बजे होंगे, बट नहीं यार, आपको पता है यार इतनी दूर आए हैं देखने के लिए, पर कोविड की वजह से, लॉकडाउन की वजह से सब कुछ एकदम तहस नहस हो गया। पर कोई नहीं, की कहेंगे प्रकट तू इस चीज़ के बारे
नहीं अब क्या कर सकते हैं लाइक यार इमरजेंसी है ना।
कर पता क्या सकते हैं, अपना जो दूसरा प्लान वो एग्जैक्ट करें, वो प्रोसेस करते हैं। मैं प्लान बी, तो हम No limitation, travel करना तो करना है, प्लान बी पे जा रहे हैं अभी।
प्लान बी, no limitation.
यहाँ पे दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा वो वाइट पिलर दिखाई दे रहा है ना, वहाँ पे दिख रहा होगा I think, वो था जो फोर्ट था, जो गोवा का फोर्ट है। और ये यहाँ पे समुद्र है, समुद्र के किनारे पे वो ऊपर पहाड़ी पे बना हुआ है, और यहीं पे एक चर्च बना हुआ है। और तो गोवा में चर्च ज़्यादा मिलेंगे मिलेंगे वो ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि यहाँ पे यार पुर्तगीज़ होते थे पहले, तो पुर्तगीज़ का राज होता था, वो पता है आपको, फॉरेनर लोग तो थोड़ा चर्च मतलब क्रिश्चियन होते हैं, तो वहाँ पे चर्च तो मिलेंगे मिलेंगे। पर बहुत सुंदर सुंदर चर्च बनाए हुए हैं, बहुत अच्छी अच्छी लोकेशंस, ये देख सकते हो आप, बहुत ब्यूटीफुल बनाया हुआ है। एक साइड में पूरा समुंदर है और दूसरी साइड में चर्च है। और एक चीज़ और देखने को मिली है मेरे को, वहाँ पे छोटे छोटे रिजॉर्ट बने हुए हैं, जो बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है, you can see there. ये देखो, मतलब लग्जरी लाइफ लेने के लिए आप यहाँ पे भी जा सकते हो अगर आपके पास अच्छा खासा बजट है तो। अभी हम जा रहे थे पणजी, आपको पता है जैसे, और बीच में गुरुघर पड़ता है, तो हम वहाँ पे गुरुघर आ गए। और यहाँ पे दोपहर का टाइम था तो लंगर भी चल रहा था, हमने लंगर भी यहाँ पे लंगर भी लिया। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पे अभी कोविड चल रहा है, लॉकडाउन चल रहा है, तो अंदर तो अलाउ नहीं करते क्योंकि गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्शन दे दिया है। तो ये यहाँ से पैक करते हैं और बाहर सारों का बाहर बांट देते हैं यहाँ पे। तो पिछले साल पूरे साल लॉकडाउन चल रहा था, ये सबसे बड़ी बात है। लॉकडाउन चल रहा था तो फिर भी डेली लंगर बनता था, सुबह और शाम का बाहर लोगों को बांट दिया जाता था। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। इन फ्यूचर अगर आप गोवा आओ, अगर आप का बजट ज़्यादा है नहीं है, मतलब कि ट्रैवलर हो, तो आप यहाँ पे आ सकते हो। अभी तो स्टे का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, फ्यूचर में आपको यहाँ पे स्टे भी मिल सकती है, पर ओनली you know आप ड्रिंक वगैरह ना करते हो तो बहुत अच्छी है। गुरुघर बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप जब पणजी से जाओगे ना, बीच के बागा बीच की ओर जाओगे, तो बीच में जहाँ पे ब्रिज बना हुआ है वहाँ से मतलब एकदम एग्जैक्ट पॉइंट पे है लोकेशन, कोई इधर उधर नहीं है साइड में, तो बहुत अच्छा पॉइंट है। तो ज़रूर विजिट करना अगर गोवा आओ तो गुरुघर जरूर आना। तो दोस्तों राइट now हम पहुँच गए हैं चर्च के एकदम सामने। और जो ये गोवा का चर्च है ना, मैं आपको इसको बता दूं पंद्रह सौ इकतालीस में बना था, पुर्तगीज़ ने बनवाया था, आप देख लो, क्योंकि ये गोवा पुर्तगीज़ के अंडर ही होता था यार, तो इसीलिए आपको दिखाते हैं चर्च।
देखिए क्या बात है, ये चर्च देख सकते हो यहाँ पे बना हुआ है चार सौ कुछ साल पहले। और देखो कितना पुराना चर्च है, बहुत ही खूबसूरत है। और ये ओल्ड सिटी गोवा में बना है दोस्तों। इसके चारों ओर ऐसी बिल्डिंग बनी है, ये भी बिल्डिंग पुरानी बिल्डिंग है पहले की, वो भी बिल्डिंग पुरानी। ये मेन अट्रैक्शन है यहाँ पे। और इस साइड में आप देख सकते हो पार्क लगे हैं बहुत खूबसूरत, और जाने आने के लिए देख सकते हो कितना अच्छा बना रखा है। मतलब यार गोवा को पुर्तगीज़ के अंडर था तो इसीलिए I think ये थोड़ा सा इसमें फॉरेन टच वाला आ रहा है। जैसे हम फिल्म सिटी गए थे ना, तो इसके जो घर बने हैं ना वो ही टच आ रहे हैं। जो छोटे छोटे यहाँ पे गली बनी है वो भी मतलब फिल्म सिटी की तरह मतलब सजे हुए हैं यार। ऐसे लग रहा है यार ये आर्टिफिशियल सा बनाया हुआ है, पर ये आर्टिफिशियल नहीं है, रियल फिल्म सिटी है ये कह सकता हूँ मैं। अभी चलते हैं अपने चर्च के आगे, वहाँ पे ऊपर जाके देखते हैं। तो दोस्तों ये चर्च अभी नहीं लॉकडाउन लगा हुआ है इसमें, ये पहला जो लॉकडाउन लगा था ना तब से बंद पड़ा है, उसके बाद में ओपन ही नहीं किया इन्होंने। अभी वहाँ पे पुलिस वाले बैठे हैं, वो अंदर अलाउड एंट्री है नहीं, तो मैक्सिमम प्लेस यार बंद हो चुके हैं। आप देख सकते हो, जैसे ये देख सकते हो यहाँ पे जो मेन लोगो लगा हुआ है, फोटो लगी है, बैनर लगा हुआ है, और बिल्डिंग देख सकते हो चर्च के अराउंड की। अभी हम इस गली से आए थे, मतलब एकदम बहुत ही अच्छा व्यू आ रहा है यार। दोस्तों यहाँ पे गोवा में भी किस कोई किसान आंदोलन को सुन रहा है, तो अंकल जी किसान आंदोलन के बारे में जानते हो, है ना? ये सुन रहे हैं किसान आंदोलन के बारे में पूनम पंडित को, है ना? अच्छा लग रहा है। आप किसान आंदोलन को सपोर्ट करते हो अंकल जी?
हम तो भाई सबको कर रहे हैं यार, तो हम तो सबको सपोर्ट कर रहे हैं, हम तो देश को पहले करेंगे,
हैं, सबको कर रहे हो, देश को करोगे ना, किसानों को?
सबको करेंगे।
हाँ, बहुत अच्छा लगा। आप देख रहे थे ना, हम यहीं से सुन रहे थे। मैंने कहा अंकल जी सो रहे हैं पर चल किसान आंदोलन चल रहा है, मज़ा आ गया बाकी <laughs> बहुत अच्छा लगा। तो भैया देख लो यार, किसान है तो सब कुछ है यार। जय जवान जय किसान, क्योंकि हम भी किसान के ही बेटे हैं यार। अभी हमें मिले हैं जो अंकल जी वीडियो देख रहे थे ना किसान आंदोलन की, ये वहीं से यू पी से, आगरा से। तो यहाँ पे आठ दस साल हो गए ना अंकल जी, आठ दस साल हो गए यहाँ गोवा में रह रहे हैं। और जो चर्च है ना उसके सामने इनकी शॉप है ये। तो लॉकडाउन की वजह से इतना बुरा हाल हो चुका है, अंकल जी बता रहे हैं भी इस जगह का भी ये रेंट दे रहे हैं, तो ये रेंट भी निकलना औखा हो गया, मतलब मुश्किल हो गया है। तो आप सोच सकते हो यार लॉकडाउन की वजह से कितनी परेशानी हो रही है। हम तो ट्रैवल कर रहे हैं, घर चले जाएंगे, पर ये तो यहीं से रह रहे हैं ना, घर छोड़ के आए हैं यू पी से। क्यों अंकल जी?
और इनका यहाँ पे खर्चा नहीं चल रहा। जैसे वो भाई है अभी, वो भी वहीं आगरा आगरा के रहने वाले हैं, आगरा ताजमहल के पास इनका घर है। तो यार मिल के बहुत अच्छा लगा। इतनी दूर जब कोई मिलता है ना उस साइड का, तो ऐसा लगता है ये अपना मिल गया। क्यों अंकल जी?
बराबर है।
वहाँ पे बहुत खुशी हुई। और यहाँ पे इनको रहते हुए को I think time हो गया, आठ दस साल साल बता रहे हैं। तो ये भाई इनका रेगुलर का यहाँ पे काम है, तो अच्छा अच्छा सिस्टम है यार, जिससे भी है यार, जिसकी भी रोजी रोटी यहाँ पे चलती है ना, अच्छी बात है। पर लॉकडाउन की वजह से आपको पता ही है यार, सबका मतलब बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है। बाकी देख, अगर आप यहाँ पे विजिट करो ना गोवा में कहीं आओ, तो कोई चीज़ लेनी हो ना, मतलब फैशन की स्टाइलिश चीज़ लेनी हो, तो यहाँ पे सब इनके पास अच्छे से मिलता है। देखो आप, ये छल लॉकेट वगैरह, मतलब छल्ले छुल्ले नहीं होते गोवा के, हाँ ये बोतल वगैरह फैंटा की, वाइन की, किंग फिशर की, सब कुछ यहाँ पे लेडीज़ के लिए पूरा मतलब आइटम मिलता है।
मैग्नेट है गोवा,
सनग्लासेस वगैरह कुछ भी ले सकते हो यार। ये हार्ले वगैरह ही को ले सकता है। देखो मतलब स्टाइलिश जो सामान है ना, लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए अच्छे खासे सस्ते रेट में मिल जाएगा। बता देना भाई पंजाब वाले आए थे, इतना बता देना था अंकल जी सस्ते रेट में दोगे ना पक्का?
बिल्कुल।
ज़रूर देंगे आपको, आपको डिस्काउंट मिलेगा। ज़रूर आना भाई कभी है। इस साइड में आपको देख रहे होगे जितने भी Casino हैं इस रोड पे हैं, ये मेन रोड है, वो ब्रिज दिख रहा होगा आपको, यहाँ से सारी एंट्री होती है। आपको बता दें इसमें से एंट्री होके आप इसके अंदर से आके यहाँ से बोट में चढ़े हुए, बोट में चढ़ने के बाद में आपको जो मेन हब बने हुए हैं उसमें घुमाएंगे, समुद्र के अंदर घुमाएंगे, आके लेके जाएंगे, जहाँ भी जो एक्टिविटी करवानी होती है वो यहीं से एंट्री करवा के करते हैं। और मैं एंट्री फ़ीस बता दूँ आपको, अगर आप मंडे से वेडनेसडे तक जाते हो तो आपको टू थाउजेंड पर डे का डिनर मिलेगा, सब कुछ ड्रिंक फ्री होगा और अनलिमिटेड डिनर होगा, अनलिमिटेड ड्रिंक होगा। और अगर आप जाते हो वेडनेसडे से बाद में मतलब सैटरडे तक, मतलब वीकेंड होता है ये, तो उस टाइम आपको पर पर्सन का मिलेगा आपको थ्री थाउजेंड में, तीन तीन हज़ार में। तो आप अगर इन फ्यूचर गोवा आना चाहते हो, Casino का मज़ा लेना चाहते हो तो यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे एक नहीं बहुत सारे Casino बने हुए हैं और बीच में आपको घुमाएंगे। बाकी एक चीज़ मैंने यहाँ पे देखी है, जो किंग फिशर है ना विजय माल्या वाली, वो मेरे हिसाब से गोवा नहीं चला रखी है, क्योंकि गोवा में जहाँ पे जाओगे आपको किंग फिशर मिलेगा ही मिलेगा, सस्ती मिलेगी यार, अस्सी रुपये में बीयर मिल जाती है यहाँ पे, तो मज़ा है यार। ऑफ बीट मिलेगी, मतलब जहाँ पे ज़्यादा टूरिस्ट अट्रैक्शन होगी वहाँ पे तो आपको एक सौ अस्सी रुपये तक ले लिए जाएंगे, नहीं तो आपको अस्सी रुपये में मिल सकती है, वो आप पे डिपेंड करता है कहाँ से लेते हो।
पूरा मतलब पणजी तो हम एक्सप्लोर नहीं कर पाए और हम आ गए हैं अभी रूम में। तो रूम तो आपको पता ही है, बाकी अभी प्रगट कर रहा है एडिटिंग। तो मैं आपको एक बात बता दूं दोस्तों, मतलब लॉकडाउन की वजह से थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ है। तो आपको पता ही है यार, कहीं पे आप भी जिस लोकेशन से ये वीडियो देख रहे हो ना, वहाँ से आपको पता होगा अभी लॉकडाउन की सिचुएशन क्या होती है। मेनली अगर इंडिया में आप देख रहे हो तो आपको पता अच्छे से पता होगा, क्योंकि यार ऑटोमेटिक नहीं एट एट ए टाइम एकदम सारा कुछ रिस्ट्रिक्शन लग जाती है, मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद हो जाता है, हर चीज़ बंद हो जाती है ना, तब ट्रैवल करना आसान नहीं रह जाता। उसके बावजूद चलो आप फिर भी ट्रैवल कर लेते हो माड़ा मोटा इधर उधर करके तो करते हो, जैसे हमने किया भी है, ये बात नहीं हमने ट्रैवल नहीं किया, विदाउट टिकट भी ट्रैवल किया, सारा कुछ आपको पता ही है। तो करना पड़ता है, उसका इलाज नहीं है हमारे पास, कोई इलाज ही नहीं रहता यार। तो फिर उसके हम ऐसे बोल रहे हैं, लोग कुछ बोलेंगे यार विदाउट टिकट ट्रेन में कर रहे हैं, तो आप बताओ क्या किया जाए। कोयम्बटूर में थे, कोयम्बटूर में एकदम लॉकडाउन लग गया, उन्होंने सारा कुछ बंद कर दिया, ऊटी वगैरह सब कुछ हमारा टिकट कंफर्म था तो सारा कुछ बंद कर दिया। तो अब हमें वहाँ से निकलना था, नहीं निकलते तो हम वहीं फंस जाते, तो फिर क्या करते। फिर हमने गोवा आए। गोवा क्यों आए? क्योंकि गोवा में इलेक्शन चल रहा है आज, इलेक्शन आज इलेक्शन आज लगेगा प्रकट इलेक्शन गोवा में आज इलेक्शन था, मतलब जो सरपंच गांव में नहीं होते उनका लेवल का इलेक्शन था, तो इसलिए हमने सीधा डायरेक्ट गोवा की वहाँ से ट्रेन में आए। वहाँ से हमारी ट्रेन निकल भी गई, फिर भी हमने दूसरी ट्रेन में कैसे कैसे करके भाग दौड़ी करके गोवा पहुँच गए। अब गोवा आ गए, इलेक्शन हो गया, कल से यहाँ पे एकदम लॉकडाउन है। तो आप बताओ क्या किया जाए। बॉम्बे जा नहीं सकते, बॉम्बे में इतना मतलब वो है क्राउड, वहाँ पे पहले इतना मतलब कोरोना का जो पॉजिटिव केस आ रहे हैं, तो वहाँ पे पहले ही मतलब आउट ऑफ स्टेट तो एंट्री नहीं है गोवा। हमने ये बात नहीं हम ट्रैवल करते हैं तब न्यूज़ का ध्यान नहीं रखते, हम पूरा ध्यान रख के शेड्यूल हमारा पूरा ध्यान होता है, अगले डायरेक्शन पे जाना है, कहाँ घूमना है, कहाँ सही करना है, कहाँ हमने रूम लेना है, सारा कुछ हमारा प्री प्लान होता है। ये नहीं होता है हम एट ए टाइम वहाँ पे जाके देखते हैं। ऐसा इतना बड़ा रूट जब आप एक्सप्लोर करते हो ना, तो इतना बड़ा बिना प्लान किए नहीं पॉसिबल होता। तो बाकी ऑल एंड ऑल जो भी है चलो कोई बात नहीं। तो ये वीडियो तो आपको मेरे को पता नहीं अब कब आएगी, दस दिन बाद, दस दिन लग जाएंगे क्योंकि दस लोग ऑलरेडी मेरे पहले पड़े हैं, तो वो उसके बाद ही आएगी। तो आशा करता हूँ आपको अच्छी लगेगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर देना, क्योंकि यार आपको पता है इस कोविड काल में भी हम ट्रैवल कर रहे हैं और हम तो और भी करना चाह रहे थे। तो जैसे केरला हमने स्किप कर दिया और महाराष्ट्र तो स्किप पहले ही प्लान था हमारा, क्योंकि महाराष्ट्र में तो ऑलरेडी कोई केसेस थे बहुत ज़्यादा हो रहे थे। तो अभी गोवा का थोड़ा ठीक था, यहाँ पे हमारा प्लान था पाँच दिन रहने का, पर हम सिर्फ दो ही दिन रह रहे हैं क्योंकि आज इलेक्शन यहाँ पे ख़त्म हो गया और कल से लॉकडाउन लग जाना। आज भी मेनली हम बहुत सी शॉप्स ऐसी देखी है जो बंद कर दी गई, आज से ही बंद कर दी गई है, कल से तो एकदम होना ही होना है। तो यार ज़्यादा देर कहाँ पे रह सकते हैं।
एक जगह रहना कोई बड़ी बात नहीं है, एक जगह ट्रैवल का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह जाना। अगर वही कम्युनिकेशन टूट जाए और वहाँ पे अगर कहीं जाएं तो वहाँ पे रहने के लिए आपको अकोमोडेशन ना मिले और फूड नहीं मिलेगा, अगर आपको लॉकडाउन रहेगा तो लोग जो शॉप्स होंगे या जो रेस्टोरेंट होंगे सारे बंद होंगे, तो यार मतलब सर्वाइवल करना भी इतना हार्ड हो जाता है ना, तो आपको मैं बता नहीं सकता हूँ, ठीक है ना। तो I hope ही आप समझ रहे होंगे। तो अभी ये लोग जो आप जितना हमारा पॉसिबल हुआ हम कसिनो गए, वहाँ पे ओपन थे कसिनो, पर आपको पता है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो रहे थे, क्योंकि ये वीक वीक चल रहा है मतलब वेडनेसडे से फ्राइडे तक, सॉरी सैटरडे तक। तो इस वीक में पर पर्सन का थ्री थाउजेंड था, तो एक नाइट का थ्री थाउजेंड वहाँ रुपये हमें पे करना पड़ता अगर हम जाते तो। तो हम डायरेक्टली मैं बोल रहा हूँ नहीं गए हम वहाँ पे। क्यों नहीं गए? क्योंकि वहाँ पे जाते तो हम यहाँ से मतलब हमारा प्लान था घर पे जाने का, मतलब वापस बैक टू होम जाने का, बाई ट्रेन का जाने का था। तो हमें एट ए टाइम यहाँ पे मतलब फ़्लाइट करनी पड़ी है अभी बुक। क्यों करनी पड़ी है? क्योंकि कल यहाँ पे रहे और लॉकडाउन लग जाएगा, तो हमने कल की फ़्लाइट बुक कर दी है। अब हम कल बाई फ़्लाइट जा रहे हैं, होम जा रहे हैं। तो क्यों जाना पड़ रहा है यार आपको, आप भी समझदार हो। तो ये मतलब हार्ड है इस टाइम में ट्रैवल करना। तो हमें कोरोना से कोई डर नहीं था, जितना मर्जी जो मर्जी हो जाए, नो प्रॉब्लम। पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद हो गया, पब्लिक सिस्टम सारा बंद हो गया, होटल रेस्टोरेंट सब बंद हो जाएगा, तो ट्रैवल हो ही नहीं पाएगा यार, और हम एक जगह स्टक हो जाएंगे। उससे बेटर है घर जाना। तो हमने यही सोच लिया अभी घर जाएंगे, तो जब थोड़ा सा ठीक हो जाएगा तो फिर दोबारा ट्रैवल स्टार्ट करेंगे। और क्या पता इंटरनेशनल लेवल की भी तैयारी कर रहे हैं, वहाँ के अभी जाके पेपर बनवाएंगे, सारा कागज वर्क पेपर वर्क करेंगे, और उसका अगर सिस्टम सेट बैठ गया तो वो भी ट्रैवल करेंगे। तो नहीं तो इंडिया में जो चीज़ रह चुकी है वहाँ पे ट्रैवल करेंगे, नहीं तो केदारनाथ, हेमकुंड साहिब, बद्रीनाथ उधर जाएंगे। तो अच्छी अच्छी प्लेसेस बहुत है I think, तो हम ट्रैवल करेंगे। ट्रैवल तो स्टार्ट कर दिया ना, तो अब ये बंद नहीं होने वाला, क्योंकि यही प्रगट का मोटिव है और यही मेरा मोटिव है। ट्रैवल स्टार्ट कर दिया तो ये ट्वेंटी वन खाली नहीं जाएगा। क्यों प्रगट?
हम्म।
इस ट्वेंटी वन में या तो इस साइड में हो जाएंगे या इस साइड में हो जाएंगे, कोई उसमें नहीं।
देखो, एक लाइन होती है, जब वो आप लाइन क्रॉस कर जाते हैं ना तो पीछे मुड़ने का आपके पास ऑप्शन नहीं रहता।
हम्म
हम जब ये सीरीज स्टार्ट की थी एक्सप्लोर इंडिया, मैंने प्लान की थी, तो मैं बस वो लाइन क्रॉस कर गया था कि अब चाहे दुनिया, चाहे मेरे में सांसें रहें चाहे ना रहें, जब तक सांसें भी मैं ब्लॉग डालूंगा। तो मैं उस मोटिव को फॉलो किया। फोर्टी फोर डेज़ हो गए आज मैंने रेगुलर डेली व्लॉग डाला है। अगर मेरे मेन चैनल पर ब्लॉग नहीं है तो मैंने हिंदी जो न्यू स्टार्ट किया उस पर डाला है। तो लाइक ये तो खींच दी लाइन अब।
तो यही तो बात है, खींच दी लाइन खींचनी पड़ती है। तो एक टाइम सिचुएशन ऐसी आ गई है, तो लोग मेरे लिए, ये मैं मेरे लिए मेरे लिए बताता हूँ मेनली, आज मैं आपको बता देता हूँ। मेरे लिए थोड़ा सा हार्ड था, मैं नया था, मैं कैमरे से थोड़ा शाई था, नहीं मैं व्लॉग बना रहा था तो मैं मतलब वैसे बना रहा था, मतलब दूसरी साइड में कैमरा दिखा रहा, मेरा फेस
ये डीमोटिवेट हो जाता है। लाइक जब आप ट्रैवलिंग करते हैं ना तो आपको लाइक अच्छे लोग भी मिलते हैं, बुरे भी मिलते हैं, कहीं लाइक फुकरे होते हैं यार, कहीं मैं मोस्टली यार नाइन्टी नाइन परसेंट तो अच्छे होते हैं, पॉइंट जीरो वन परसेंट लोग लाइक एटीट्यूड फुकरे होते हैं।
लोगों को देखे। हाँ। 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 हाँ दिखा देते हैं।
हाँ तो लाइक ये उनको देखकर वो हो गया थोड़ा सा डीमोटिवेट।
हाँ नहीं
मैं ऐसे समझाया भी अपन ने क्या उसके साथ ज़िंदगी थोड़ी बितानी है ना, दो मिनट बात ही करनी।
ज़िंदगी थोड़ी बतानी, हाँ सही है। यही होता है जब ऐसा थोड़ा सा कोई दिखाता है तो मेरा मन नहीं करता मैं इनके सामने कैमरा निकाल के बे हाँ कैमरा निकाल के उनके सामने शूट करूँ या अच्छी, ये मेरे को अच्छा नहीं लगता फिर पर, पर कोई नहीं, अभी धीरे धीरे प्रगट के साथ रह के सीख गए हैं थोड़ा।
इमोशनल हो जाता है ना मेरे जैसे जैसे मैं पहले हो जाता था।
तो अभी मैं मतलब शूट कर रहा हूँ पब्लिकली। मैं पहले आपको सही बताऊँ, पब्लिक में मैं ऐसे कैमरा पकड़ के जा रहा हूँ ना तो मुझे वो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तो अच्छा फील होता है, नो प्रॉब्लम। जो सोचता है सोचने दो, नो प्रॉब्लम, किसी की केयर नहीं करनी चाहिए।
हाँ पहला तो वो करते करया करता था।
पहला मैं मेरे को बहुत वो फील होता था, रिग्रेट फील होता था, मैं यार लोग क्या कहेंगे, ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ऐसा होता था।
अच्छा
अब मैंने ये सोच लिया यार लोग सोचेंगे सोचने दो, अगर हम कुछ कर रहे हैं तो लोग तो सोचेंगे बोलेंगे, अगर नहीं करेंगे तो भी बोलेंगे, अगर करेंगे तो भी बोलेंगे, तो बोलने दो।
लोग तो बोलेंगे ही ना लोग।
अब जो ये मैंने काम, एक मैं रियलिटी बताऊँ ना, मैंने ट्रैवल स्टार्ट किया, यूट्यूब पे स्टार्ट किया, वीडियो स्टार्ट किया, तो मैं इससे पहले, मैं ये नहीं है मैंने लाइफ में धक्के नहीं खाए, बहुत पहले धक्के खाए, दो हज़ार ग्यारह से धक्के खा रहा हूँ, ठीक है ना। गेम की, गेम में अच्छा कुछ किया, ठीक है, मेडल नेशनल लेवल तक मेडल भी आए, पर मेरा मेन मोटिव जॉब का नहीं था। और मैं जहाँ पे रहता हूँ, गाँव में रहता हूँ, वहाँ पे लोग मेन प्रेफर करते हैं जॉब। अगर जॉब जिसके पास आ गया वो सक्सेसफुल हो जाता है, पर मेरी नज़रों में मैं जो जॉब लग जाता है ना, मैं उसको सक्सेसफुल कभी नहीं मानूंगा और ना ही मानता हूँ, ठीक है। इसलिए मेरा मोटिव नहीं था मैं जॉब लगूँ, रियलिटी बात बता रहा हूँ, क्योंकि जॉब लग जाओगे, घर वालों ने आपकी शादी कर देनी है, कल को आपको आगे फैमिली निकल जानी है, तो फिर आप उनको मतलब उनको ही उनके अंदर घुल मिल जाओगे, लाइफ में कुछ बड़ा नहीं कर पाओगे। अगर कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में तो शादी से पहले करनी पड़ेगी, शादी आपकी जॉब लगती हो जाएगी, ये गारंटी मैं बोलता हूँ। आपकी हो ना हो, मेरा तो यही सिस्टम था, रियलिटी बताऊँ भाई, क्योंकि मेरे आगे दो तीन भाई लगे हुए हैं, जॉब लगे हुए हैं ना, तो उनके साथ जॉब लगी, शादी होगी, मेरा भी यही होता।
हम्म, मेरा भी यही है।
तो मैंने जॉब का तो मेरा पहले ही मोटिव नहीं था, मैंने कहा कुछ डिफरेंट करना है यार, ठीक है ना। उसमें मैंने कर भी रहा हूँ, मैंने ये बात नहीं है मैंने गेम छोड़ी तो मैंने मतलब उसके बाद सीधा डायरेक्ट ब्लॉग पे आने, उसके बाद मैंने आइलेट्स का भी एग्ज़ाम दिया, दो बार दिया, मतलब गेम की आठ साल गेम की, तो आइलेट्स का एग्ज़ाम थोड़ा सा कम्युनिकेशन, इतना कम्युनिकेशन मेरा अच्छा था, नो प्रॉब्लम, इंग्लिश का स्किल मेरा ठीक था बोलने का, पर मेरे राइटिंग और रीडिंग का स्किल बहुत माड़ा था। तो आपको पता ही यार, हो ही जाता है यार, क्योंकि मेरे स्पेलिंग मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा होती थी, स्टडी गैप बहुत ज़्यादा हो गया था। पर फिर भी मैंने मेहनत की, तो उसका वीज़ा भी अप्लाई किया, उसकी फ़ाइल चल रही थी और बीच में चलती रही चलती रही, अभी तक उसका कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा है। तो मैंने कहा यार घर बैठ के तो कुछ नहीं बनेगा, और घर में बैठते हैं तो जो गांव के होते हैं या रिश्तेदार होते हैं वही बोलते हैं जब भी जाते हैं, भाई भी क्या बना बाहर नहीं गया, क्या बना बाहर नहीं गया, चलो कोई नहीं भी जाएंगे। तो उस टाइम लॉकडाउन में मेरे को एक बेनिफिट ज़रूर हो गया, मैंने अपने आप को टाइम दिया, मैंने उसमें सोचा, मैंने कहा यार लोग रोज़ कहते हैं बाहर नहीं है बाहर नहीं गया, मैंने ये दिल में बनाया मैं बाहर ही जाना है यार और पासपोर्ट को भर देना है जाके, बस यही मेरा मेन मोटिव था, ठीक है। ट्रैवल करना है और ऐसा कुछ करना है जो जिससे लोग इंस्पायर हों, ठीक है ना, ऐसा ही कुछ करना है, बाकी कुछ हो ना हो नो प्रॉब्लम। बाकी फैमिली का मेरा I think मैं यही बोलूँगा बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। जिस फैमिली से मैं बिलोंग करता हूँ ना उस स्टैंड के लेवल में मेरे को मेरी फैमिली का बहुत ज़्यादा लेवल तक सपोर्ट मिला है। एक बात कहूँ, हार्ड वर्क मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरी फैमिली मेरे को सपोर्ट इतना ज़्यादा कर रही है। अगर इतने सपोर्ट करने के बाद मैं अगर हार्ड वर्क ना करूँ ना तो फिर आप सोच सकते हो वो बंदा क्या होगा, ठीक है ना। तो इससे यही रीज़न है, ठीक है। अभी ट्रैवल कर रहे हैं और करेंगे और करेंगे, जो लोग बोलना है ना जिसको बोलते नहीं, कभी टाइम आएगा तब पूरा एक्सपोज करेंगे भाई कौन क्या क्या बोलता है, कौन कैसे से करता है ना। टाइम वही टाइम लेके आने के लिए मैं इससे एक गाना मेरे लिए सोचता हूँ, यही सोचता हूँ रंजीत बावे ने वो गाना सिर्फ मेरे लिए बनाया होगा। कौन सा, किन्ने किन्ने कित्थे कित्थे केड़ी केड़ी गल कही है, कल्ली कल्ली गल दिमाग च लिस्ट बनी हैगी है और सारी लिस्ट बनी पड़ी है मेरे दिमाग में। मैं एक बात मैं एक आपको खुल के बताता हूँ, मैं भूलता नहीं हूँ, ये मेरी सबसे बड़ी कमजोरी है, मैं कोई चीज़ भूलता नहीं हूँ। तो ये मेरा, चाहे आप लगा लो भी माड़ी लगा लो सोच की, चाहे अच्छी लगा लो, जो भी लगा लो, मैं भूलता नहीं हूँ। तो लिस्ट मैंने बना रखी है, बहुत बड़ी है लिस्ट, तो कभी टाइम आएगा ना वो लिस्ट एक्सपोज जरूर करूँगा। और उसको एक्सपोज करने का मेरे को यही एक तरीका मिला यूट्यूब, क्योंकि यूट्यूब पे मैं काम करूँगा और वो लिस्ट मैं एक्सपोज करूँगा, इसीलिए मेरा मेन मोटिव था यूट्यूब पे काम करने का, ठीक है ना। तो बाकी आप देखते हो, आपको दुनिया दिखाएंगे, ज़रूर दिखाएंगे, बने रहना वीडियो के साथ। अच्छी लगे ना तो कभी लाइफ स्टोरी बाद में बताएंगे, अभी तो यार कुछ है ही नहीं, थोड़ा बहुत लेवल नहीं है इतना, टाइम आएगा तब बताएंगे, जब कुछ चार सुनने वाले होंगे ना तब मज़ा आएगा बताने का भी, तो बाद में बताएंगे कभी। तो आज का ब्लॉग इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद।